हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप झारखंड से हैं और अगर आप ayushman card बनाए होंगे और हो सकता है आपका ayushman card आप डाउनलोड नहीं किए होंगे या फिर हो सकता है खो गया होगा, तो आज की इस वीडियो के माध्यम से आप लोग देखेंगे। अगर आप लोग झारखंड से हैं तो ही ये प्रोसेस वर्क करेगा दोस्तों, क्योंकि मैं यहाँ पर ayushman card जो है राशन कार्ड के माध्यम से मैं यहाँ पे डाउनलोड करने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो ये जो वेबसाइट देख पा रहे होंगे दोस्तों, आपको इस वेबसाइट पे विजिट कर लेने होंगे। अगर आपको इस वेबसाइट पे विजिट करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही होगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक प्रोवाइड कर देता हूं, ताकि आप लोग ईजिली इस पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर विजिट कर पाएंगे। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट पे विजिट कर पाएंगे कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको लॉगिन एज, इसमें आप लोगों को बेनिफिशरी या फिर ऑपरेटर, तो दोस्तों आपको बेनिफिशरी पे ही क्लिक रहने देना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको एक मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिल करने होंगे। कोई सा भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, बट आपका जो है फैमिली का होना चाहिए। इसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को ये जो ओ टी पी है दोस्तों, इस पर ओ टी पी भेजा जाएगा, यानी ओ टी पी पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको आपका जो भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिलअप किए होंगे उस पर एक ओ टी पी भेजा गया है। आप उस ओ टी पी को फिलअप करके ये जो कैप्चा आप देख पा रहे होंगे, कैप्चा को फिलअप करके आप लोग लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लोग लॉगिन कर लेते हैं दोस्तों, आपको सबसे पहले आपका स्टेट चुनना होगा। जी हाँ दोस्तों, मैं आप लोगों को जो है झारखंड का करके दिखा देता हूँ, क्योंकि ये प्रोसेस ईजी होने वाला है दोस्तों। इसके बाद स्कीम, स्कीम में आप लोगों को राशन कार्ड यानी स्टेट राशन कार्ड ही चुनना होगा। इसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट चुनना होगा। इसके बाद सर्च बाय में आप लोगों को फैमिली I D ही देना होगा। इसके बाद आप लोग फैमिली I D में क्या फिलअप करेंगे, आपका जो भी राशन कार्ड नंबर है आपको उसको ही फिलअप करने होंगे। इसके बाद आपको जैसे ही राशन कार्ड नंबर यहाँ पर फिलअप करते हैं, आपको राइट साइड में एक सर्च का ऑप्शन दिखेगा। इस जो सर्च बटन है दोस्तों, आप लोगों को इस पर ही क्लिक करना होगा। जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे, आप लोगों का जितने भी राशन कार्ड से जितने भी आप लोगों का मेंबर जुड़े होंगे वो सब डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, जितने भी आप लोगों का जो भी राशन कार्ड के साथ जितने भी फैमिली मेंबर है वो आ चुके हैं, और जिन जिनका दोस्तों आप लोगों का कार्ड बन चुका है उन लोगों का अप्रूव आप लोगों का इसमें स्टेटस में दिखेगा, और जिनका अभी तक कार्ड नहीं बना हुआ है उन लोगों का not generated में दिखेगा। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं डाउनलोड करके दिखाऊंगा, और नेक्स्ट वीडियो में मैं दोस्तों आप लोगों को लाइव एक जो है ayushman card बना के मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो मैं मान लीजिए मैं किसी भी एक फैमिली मेम्बर को चुनता हूँ जिसका मुझे डाउनलोड करना होगा। और एक चीज़ दोस्तों, इसके साथ जिस भी फैमिली मेम्बर को आप चुनेंगे, जिस जिसका भी फैमिली मेम्बर का आप यहाँ पे डाउनलोड करेंगे ayushman bharat card, दोस्तों उसका जो है आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर रहना जरूरी है, तभी जाके आप ये प्रोसेस कर पाएंगे। अदरवाइज़ आपको आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर अटैच करा के ये प्रोसेस कर लेने होंगे। तो मैं इस पर डाउनलोड कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को आधार नंबर आपका दिख जाएगा, जो कि लास्ट फोर डिजिट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आपको वेरीफाई पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग वेरीफाई पे क्लिक करेंगे, ये कांस्टेंट यानी दोस्तों आप लोगों को ये जो टर्म एंड कंडीशन है आपको इस पर येस करना होगा। इसके बाद अलाउ पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको आधार कार्ड के साथ जो भी आप लोगों का जो भी मोबाइल नंबर अटैच होगा उस पर एक ओ टी पी भेजा गया है। आप उस ओ टी पी को इस पर फिलअप करेंगे और ऑथेंटिकेट पे क्लिक करेंगे।
देखिए दोस्तों ओ टी पी फिलअप कर दिए हैं। इसके बाद दोस्तों आप लोग फिर से ऑथेंटिकेट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोगों का जो डाउनलोड करने का जो ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों। देखिए एक चीज़ है दोस्तों, इसमें जो है दोस्तों आप एक साथ सब फैमिली मेम्बर का भी यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे। तो आप किसी भी एक फैमिली मेम्बर का आप अगर चाहते हैं डाउनलोड करना तो भी आप करेंगे, और अगर मान लीजिए आप किसी भी एक करना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पे कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे किसी एक का चुनता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ ये जो आ जाएगा यहाँ पे राइट साइड में आपको डाउनलोड का ऑप्शन, देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है। मैं यहीं पे क्लिक करूँगा। जैसे आप लोग क्लिक करेंगे आप लोगों का जो फाइल है दोस्तों आप लोगों को दिख जाएगा कि आप जो पी डी एफ फाइल आप कहाँ पे इसको सेव करना चाहते हैं। तो मैं इसको डेस्कटॉप में सेव अभी फिलहाल रहने देता हूँ। इसके बाद मैं ओके पे क्लिक करूँगा। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर डाउनलोड फाइल में जाके देखता हूँ कि हम लोग का रियल में हुआ है कि नहीं। आप देख सकते हैं दोस्तों हम लोग जो है लाइव आप लोगों को अभी जो है आयुष्मान भारत जो हेल्थ कार्ड है दोस्तों उसको डाउनलोड करने का फुल प्रोसेस आपको यहाँ पे बताए हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक आपको जरूर कीजिए दोस्तों, और चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।